कि इन सबको अभी तक मेरी याददाश्त के नाटक का सच पता नहीं चला। बट संजू अभी भी मुझे ऐसे देख रहा है जैसे इसके दिल में मेरे लिए कुछ तो फीलिंग्स हैं, यानी मेरा चांस अभी भी है।
नीति, तुमने जो कुछ मेरे साथ किया, अगर वो सब नहीं किया होता तो मुझे परी की वैल्यू कभी पता नहीं चलती। तुमने मुझे जितना परी से दूर ले जाने की कोशिश की, मैं उतना ही उसके करीब आता गया।
संजू की आंखों से साफ दिख रहा है that he still loves me. But अगर आज परी ने संजू को बचा लिया मधु के खिलाफ सबूत दिखा के, तो संजू की लाइफ में मेरे चांस हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे।
मेरे लिए अपनी जान को खतरे में डाल के परी ने प्रूव कर दिया कि एक आइडियल वाइफ और दोस्त क्या होती है।
चलो अंदर जाने का वक्त हो गया, तुम्हारे पैसे आ गए।
जहां पर आप एक तरफ ये देखते हैं कि कैसे यहाँ पर परी ने राजीव को बेगुनाह साबित कर दिया है। दरअसल परी के हाथ सबूत लग जाते हैं मधुलिका के खिलाफ और यहाँ पर वो सबूत जो है परी कोर्ट में लेकर ना जा पाए तो यहाँ पर मधुलिका के गुंडे परी का पीछा करते हैं, लेकिन जैसे तैसे परी जो है कोर्ट तक पहुंच ही जाती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि राजीव को बेल करवा देती है परी, क्योंकि राजीव को सबूतों के आधार पर परी बेगुनाह साबित कर देती है, जिसके बाद राजीव भी खुश हो जाता है और परी के लिए राजीव के दिल में इज्जत और प्यार और भी ज्यादा बढ़ जाती है। नफरत तो नीति के मन में भर गई है परी के लिए और भी ज्यादा। नीति को ये भी अफसोस है कि वो संजू को बचा नहीं पाई। दूसरी तरफ राजीव जेल से निकलकर यहाँ पर जो है घर वालों के पांव छूता है। अब सब कुछ सही चल रहा है, लेकिन जो नीति है उसके मन में अंदर ही अंदर आग लग रही है। इससे ज्यादा आग तब लगेगी जब परी और राजीव के बीच की नजदीकियां नीति देखेगी अपनी आंखों से, जिसके बाद परी और राजीव यहाँ पर रोमांस कर रहे होंगे और नीति का खून जल रहा होगा। आने वाले एपिसोड में ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होगा कि अब शो की कहानी कैसे आगे बढ़ती है। खैर फिलहाल के लिए तो कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय बताइए और कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब।